नमस्कार दोस्तों, GENERAL LINE'S में आप सभी का स्वागत है। ये हम लोग समसामयिक घटनासार का जो करंट अफेयर का वार्षिकी का अंक है इसको कर रहे थे। इसके हम लोगों ने राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय आर्थिक को कंप्लीट कर लिया था। अब यहाँ से पुरस्कार वाला स्टार्ट करेंगे। तो आपको पिछली वीडियो भी हम लोगों की चैनल में मिल जाएंगे, तो आप देख सकते हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं। पुरस्कार पुरस्कार जून बीस सौ बाईस में किस राज्य की सार्वजनिक परिवहन सेवा मो बस को प्रतिष्ठित संयुक्त राष्ट्र लोक सेवा पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो सार्वजनिक परिवहन सेवा मो बस क्या है? मो बस को प्रतिष्ठित संयुक्त राष्ट्र लोक सेवा पुरस्कार से सम्मानित किया गया। तो उड़ीसा, उड़ीसा की है ये मो बस, ठीक है। मेघालय सरकार के योजना विभाग द्वारा क्रियान्वित की जा रही वही योजना जिसे जून बीस सौ बाईस में संयुक्त राष्ट्र विश्व शिखर सम्मेलन में सर्वश्रेष्ठ पुरस्कार से सम्मानित किया गया, तो ये ये है मेघिया। क्या है? मेघिया, मेघालय एंटरप्राइज आर्किटेक्चर। तो क्या इसमें मेघालय सरकार की ये योजना है। संयुक्त राष्ट्र विश्व शिखर सम्मेलन में से सर्वश्रेष्ठ परियोजना पुरस्कार मिला है इसको, ठीक है। नेक्स्ट है, जून बीस सौ बाईस में आयोजित पचहत्तरवें कांस फिल्म फेस्टिवल में किस फिल्म को पाल्मे डी की ओर पुरस्कार प्रदान किया गया? और ट्रायंगल ऑफ सैडनेस, तो ट्रायंगल ऑफ सैडनेस को क्या मिला है? कांस फिल्म फेस्टिवल में पुरस्कार प्राप्त हुआ है। इस वर्ष इस पुरस्कार समारोह में भारत को कंट्री ऑफ ऑनर का दर्जा प्रदान किया गया। वहीं समारोह की नौ सदस्यीय जूरी में भारत की अभिनेत्री दीपिका पादुकोण भी शामिल थी। तो कंट्री ऑफ ऑनर मिला है हमारे देश को, भारत को, ठीक है। वह भारतीय लेखक जिसकी पुस्तक द माउंटेन इज कॉलिंग ने हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय पेनो, पैनोरमा गोल्डन अवार्ड जीता है, तो के वी रघुपति की बुक है, क्या है नाम? द माउंटेन इज कॉलिंग। तो इन्हें इसे पुरस्कार कौन सा मिला है? और अंतर्राष्ट्रीय पैनोरमा गोल्डन अवार्ड। वर्ष बीस सौ इक्कीस में प्रदर्शित भारतीय फिल्मों के लिए अबू धाबी में चार जून बीस सौ बाईस को प्रदान किए गए international India film academy IIFA के बाईसवें पुरस्कार समारोह में सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार मिला। तो शेरशाह, शेरशाह को क्या मिला है? सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार। और इसके निर्देशक कौन है? विष्णुवर्धन है, आईफा के, ठीक है। इन पुरस्कारों के अंतर्गत सर्वश्रेष्ठ निर्देशक का पुरस्कार विष्णुवर्धन शेरशाह को, सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार विकी कौशल फिल्म सरदार ऊधम सिंह, और सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का पुरस्कार जो मिला है वो कृति सेनन मिमी को दिया गया है, मिमी के लिए, फिल्म मिमी के लिए, ठीक है।
वह भारतीय लेखिका जिन्हें उनके उपन्यास टॉम्ब ऑफ सैंड रेत समाधि के लिए वर्ष बीस सौ बाईस के साहित्य क्षेत्र के अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार से 26 मई बीस सौ बाईस को सम्मानित किया गया, तो ये गीतांजलि श्री हैं। आपने फर्स्ट पेज पे देखा होगा इसकी, इनकी पिक भी लगी हुई है ना। अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार मिला है इन्हें और बुक का नाम क्या है? रेत समाधि या टॉम्ब ऑफ सैंड, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना इसका। Tomb of sand Geetanjali Shree द्वारा मूलतः हिंदी में रचित रेत समाधि का अंग्रेजी में अनुवाद है, जिसका अनुवादक कौन है? डेजी रॉकवेल हैं। कौन है अनुवादक? डेजी रॉकवेल हैं। रेत समाधि है प्रतिष्ठित पुरस्कार जीतने वाली किसी भी भारतीय भाषा की पहली पुस्तक है। क्या है यह? प्रतिष्ठित अंतर्राष्ट्रीय जो बुकर पुरस्कार है, पहली भारतीय भाषा की पहली पुस्तक है, ठीक है। अच्छा, ये कहाँ की हैं? ये यहाँ के उत्तर प्रदेश की मैनपुरी की हैं रहने वाली, मैन बेसिकली। ग्रामीण क्षेत्रों में स्वास्थ्य सुविधाएँ उपलब्ध कराने, मातृत्व सेवा में बच्चों के टीकाकरण में उल्लेखनीय योगदान के लिए डब्ल्यू एच ओ ने मई बीस सौ बाईस में भारत के किन 10 लाख से अधिक कार्यकर्ताओं को ग्लोबल हेल्थ लीडर्स अवार्ड से सम्मानित किया? तो आशा कार्यकर्ताओं को डब्ल्यू एच ओ ने गोल्डन हेल्थ लीडर्स अवार्ड से आशा कार्यकर्ताओं को सम्मानित किया है, ठीक है। हाल ही में किसे यूके के Commonwealth point of point of light award से सम्मानित किया गया? तो किशोर दास, किशोर कुमार दास हैं बांग्लादेश के, इन्हें यूके ने कौन सा अवार्ड दिया है? Commonwealth point of light award. तीन जुलाई बीस सौ बाईस को संपन्न मिस इंडिया वर्ल्ड वाइड बीस सौ बाईस प्रतियोगिता को का खिताब किसने जीता? सिनी सेट्टी है, सिनी सेट्टी, इन्होंने क्या जीता है? मिस इंडिया वर्ल्ड वाइड बीस सौ बाईस, ठीक है। वह राज्य जहाँ के खिलाड़ियों के लिए राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार देने की घोषणा जून बीस सौ बाईस में की गई, तो राजस्थान के, राजस्थान के खिलाड़ी हैं, उन्हें राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार देने की घोषणा की गई है। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद स्मृति पुरस्कार जिसकी हाल ही में घोषणा की गई किस क्षेत्र से संबंधित है? तो ये लोक प्रशासन से संबंधित है। लोक प्रशासन के क्षेत्र में कौन सा पुरस्कार मिलता है? ये मिलता है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद स्मृति पुरस्कार, जो हमारे पहले क्या है, राष्ट्रपति हैं। वह पूर्व भारतीय टेनिस खिलाड़ी जिन्हें टेनिस के विकास में उनके महत्वपूर्ण योगदान के लिए जून बीस सौ बाईस में अंतर्राष्ट्रीय टेनिस हॉल ऑफ फेम द्वारा गोल्डन अचीवमेंट अवार्ड बीस सौ इक्कीस से सम्मानित किया गया, तो विजय अमृतराज हैं। इन्हें क्या मिला है? ये पहली बात तो टेनिस खिलाड़ी है और दूसरा इन्हें मिला है गोल्डन अचीवमेंट पुरस्कार, ठीक है, टेनिस हॉल ऑफ फेम द्वारा। जुलाई बीस सौ बाईस में किसे Microsoft partner of the year award बीस सौ बाईस से सम्मानित किया गया? तो एच सी एल टेक्नोलॉजी को Microsoft partner of the year award, ठीक है, एच सी एल को मिला है।
नेक्स्ट है, जुलाई बीस सौ बाईस के प्रथम सप्ताह में यूक्रेन के किस गणितज्ञ को गणित के क्षेत्र में शीर्ष पुरस्कार फील्ड्स मेडल बीस सौ बाईस से सम्मानित किया गया? तो मैरी मैरीना बियाजोवस्का इन्हें मिला है क्या? फील्ड मेडल बीस सौ बाईस, जो किसके लिए मिलता है? ये गणित के क्षेत्र के लिए मिलता है। गणित के नोबेल के रूप में प्रसिद्ध यह पुरस्कार मैरीना के अलावा तीन अन्य गणितज्ञों, फ्रांस के ह्यूगो डुमिनल, अमेरिका की जून हुई और ब्रिटेन की जेम्स मेनार्ड को प्रदान किया गया है। नेक्स्ट है, योग के विकास और संवर्धन में उल्लेखनीय योगदान के लिए प्रधानमंत्री पुरस्कार 2020 से किस संगठन को सम्मानित किया गया? तो divine of society, divine life of society. ये किस चीज़ के लिए? योग के विकास और संवर्धन में प्रधानमंत्री पुरस्कार है the divine और डिवाइन लाइफ सोसाइटी, उत्तराखंड का है ये। ब्रिटेन की वह अंतर्राष्ट्रीय संस्था जिसे योग के क्षेत्र में विशिष्ट योगदान के लिए प्रधानमंत्री पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया, तो ब्रिटिश व्हील ऑफ योगा। तो जो हमारे देश की है वो कौन आ, कौन सी थी? डिवाइन लाइफ सोसाइटी, और जो अंतर्राष्ट्रीय संस्था है वह है ब्रिटिश व्हील ऑफ योगा। आयुष मंत्रालय भारत सरकार द्वारा प्रदत्त इस पुरस्कार के अंतर्गत ट्रॉफी, प्रमाण पत्र और 25 लाख रुपए की नगद राशि प्रदान की जाती है। 2021 का यह पुरस्कार दो अन्य अंतर्राष्ट्रीय व्यक्तियों, मार्कस विनीशियस ब्राजील के और भिक्षु संघ सेना भिक्षु संघ सेना लद्दाख को प्रदान किया गया है। ठीक है, नेक्स्ट है, दो जून बीस सौ बाईस को किसी यूनिसेफ द्वारा प्रतिरक्षण चैंपियन पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो आरजे उमर को किया गया है। आरजे उमर को किस पुरस्कार से? प्रतिरक्षण चैंपियन पुरस्कार से। ठीक है, तो ये हम लोगों का इसका कंप्लीट हो चुका है। अब हम लोग खेल परिदृश्य को देखेंगे पुरस्कार के बाद। तो ये इसमें कितना है? खेल में है, खेल में ज़्यादा है तो ठीक है, इसको वन पेज कंप्लीट करते हैं इसको। 10 जुलाई 2022 को संपन्न विंबलडन ओपन 2022 के पुरुष एकल महिला एकल का खिताब किसने जीता? नोवाक जोकोविच सर्बिया के हैं जो पुरुष पुरुष खेल प्रतियोगिता में मिला है इन्हें। और एलेना रिबाकिना ये इन्हें महिला महिला के लिए मिला है और विंबलडन में मिला है नोवाक जोकोविच और एलेना रिबाकिना। ठीक है, रूस में जन्मी एलिना, ये कहाँ की है? रूस की है एलिना ने कजाकिस्तान की ओर से, लेकिन जीता कहाँ से है इन्होंने? कजाकिस्तान की ओर से विंबलडन में हिस्सा लिया था इन्होंने, रूस से नहीं लिया था। ठीक है, और नोवाक जोकोविच का कहाँ पे आएगा? सर्बिया का आएगा। ठीक है, क्योंकि रूस द्वारा यूक्रेन पर थोपे गए युद्ध के कारण उस उसके विंबलडन में हिस्सा लेने पर रोक लगी थी, इसलिए रूस की जगह इन्होंने कहाँ से लिया? कजाकिस्तान की ओर से विंबलडन में पार्टिसिपेट किया था। ठीक है, क्या है नेक्स्ट? दस जुलाई बीस सौ बाईस को भारत और इंग्लैंड के बीच संपन्न तीन टी ट्वेंटी मैचों की श्रृंखला को भारत ने दो एक से जीता। इस श्रृंखला को मैन ऑफ द सीरीज पुरस्कार मिला है। तो किसे? भुवनेश्वर कुमार को, जो गेंदबाज हैं भारत के, उन्हें मैन ऑफ द सीरीज मिला है भारत और इंग्लैंड का। ठीक है, नेक्स्ट है जून बीस सौ बाईस में वेस्ट इंडीज के किस क्रिकेट खिलाड़ी को पाकिस्तान के तीसरे सर्वोच्च नागरिक सम्मान सितारा पाकिस्तान से सम्मानित किया गया? वेस्ट इंडीज का खिला, के खिलाड़ी हैं कौन है? डेरेन समी। अच्छा, समी को मिला है कौन सा? आ, पाकिस्तान की ओर से सर्वोच्च तीसरा सर्व, सर्वोच्च नागरिक सम्मान सितारा है पाकिस्तान। ठीक है, दो से पाँच जून बीस सौ बाईस के बीच बोलाट तुर्लीखानोव कप कुश्ती प्रतियोगिता आयोजन कजाकिस्तान के अल्माटी में किया गया। इस प्रतियोगिता में भारत पदक तालिका में किस स्थान पर रहा? तो दूसरे स्थान पर रहा है। कुश्ती प्रतियोगिता में दूसरे स्थान पर रहा है और नाम क्या है? बोलाट तुर्लीखानोव कप। ठीक है, और नेक्स्ट है महिलाओं के टी ट्वेंटी चैलेंज कप बीस सौ बाईस, जिसका आयोजन तेईस से अट्ठाईस मई बीस सौ बाईस के बीच पुणे में किया गया, कि विजेता टीम है आईपीएल सुपरनोवाज। ठीक है, आईपीएल सुपरनोवाज। तो ये हो गया। विजेता टीम कौन सी है? आईपीएल सुपरनोवाज। ठीक है, पुणे में किया गया इसका। आईपीएल के पंद्रहवें संस्करण में most valuable player of the season का पुरस्कार किसे मिला है? तो ये इंग्लैंड के राजस्थान रॉयल्स के जोस बटलर को मिला है। जोस बटलर को क्या मिला है? Most valuable player of the season. ठीक है, नेक्स्ट है आईपीएल बीस सौ बाईस सीजन का फेयर प्ले अवार्ड किसे दिया गया है? फेयर प्ले अवार्ड किसको दिया है? गुजरात टाइटंस व राजस्थान रॉयल्स को। क्या मिला है इन्हें? इन्हें मिला है फेयर प्ले अवार्ड। इंग्लैंड के बर्मिंघम में 28 जुलाई से 8 अगस्त 2022 के बीच आयोजित किए जाने वाले राष्ट्रमंडल खेलों में हिस्सा लेने वाले 313 सदस्यीय भारतीय दल के चीफ डी मिशन होंगे राजेश भंडारी। ठीक है, राजेश भंडारी कौन होंगे? ये होंगे चीफ डी मिशन राष्ट्रमंडल खेलों में। और कहाँ पे आयोजन होना है? इंग्लैंड के बर्मिंघम में होना है 28 जुलाई से 8 अगस्त 2022 के बीच में आने ही वाला है। 9 जुलाई 2022 को भारत द्वारा इंग्लैंड के एजबेस्टन में इंग्लैंड को दूसरे टी ट्वेंटी मुकाबले में उनचास रन से पराजित करने के बाद रोहित शर्मा ने अपनी कप्तानी में कौन सा विश्व रिकॉर्ड बनाया? लगातार चौदह टी ट्वेंटी इंटरनेशनल मुकाबले जीतने का इन्हें रिकॉर्ड बन गया, इनका विश्व रिकॉर्ड। ठीक है, इंग्लैंड के एजबेस्टन में इंग्लैंड को इन्होंने दूसरे टी ट्वेंटी मुकाबले में उनचास रन से पराजित किया है।
नेक्स्ट है, वह भारतीय शतरंज खिलाड़ी जिसके संस्मरण माइंड मास्टर का नया संस्करण जुलाई बीस सौ बाईस में जारी जारी किया गया, तो विश्वनाथन आनंद है। 18 से 22 जून बीस सौ बाईस के बीच दिल्ली के इंदिरा गांधी इंडोर खेल परिसर में आयोजित एशियाई ट्रैक साइकिलिंग चैंपियनशिप बीस सौ बाईस में जहां जापान 27 पदकों के साथ शीर्ष स्थान पर रहा, वहीं भारतीय टीम कुल 23 पदकों के साथ तालिका में किस स्थान पर रही, तो पांचवें स्थान पर। फर्स्ट पे कौन है? फर्स्ट पे जापान है और नाम क्या है प्रतियोगिता का? एशियाई ट्रैक साइकिलिंग चैंपियनशिप बीस सौ बाईस है, ठीक है, पांचवें स्थान पर रहा इसमें साइकिलिंग में। हरमनप्रीत कौर के नेतृत्व वाली भारतीय महिला क्रिकेट टीम ने जुलाई बीस सौ बाईस में खेली गई तीन एक दिवसीय मैचों की श्रृंखला में किस देश को तीन जीरो से पराजित कर क्लीन स्वीप किया है? तो श्रीलंका। हाल ही में किसे federation of international cricket association FICA की पहली महिला अध्यक्ष नियुक्त किया गया है? तो लीसा स्टेलकर हैं ऑस्ट्रेलिया की। इन्हें FICA federation of international cricket association की पहली महिला अध्यक्ष नियुक्त हुई हैं ये। सत्रह जून बीस सौ बाईस को किस देश की क्रिकेट टीम ने नीदरलैंड के विरुद्ध खेलते हुए वनडे इतिहास में चार सौ अंठानवे रन का सर्वोच्च स्कोर बनाया है? तो इंग्लैंड ने बनाया है। हाँ, ये बिल्कुल इम्पोर्टेंट है। चार सौ अंठानवे का स्कोर बनाया था, ठीक है, और किसके खिलाफ? नीदरलैंड के खिलाफ। वह राज्य जिसने जून बीस सौ बाईस में भारतीय बधिर क्रिकेट संघ इडका द्वारा आयोजित पहली अंडर नाइनटीन टी ट्वेंटी राष्ट्रीय क्रिकेट चैंपियनशिप का खिताब जीता है, तो आंध्र प्रदेश की टीम है। और कौन सा था? भारतीय बधिर क्रिकेट संघ द्वारा आयोजित हुई थी। पाँच जुलाई बीस सौ बाईस को इंग्लैंड में संपन्न पांचवें और अंतिम टेस्ट मैच में किस भारतीय तेज गेंदबाज ने वेस्टइंडीज के ब्रायन लारा का रिकॉर्ड तोड़ते हुए स्टुअर्ट ब्राड के एक ओवर में सर्वाधिक उनतीस रन बनाने का रिकॉर्ड बनाया? तो जसप्रीत जसप्रीत बुमराह हैं। इन्होंने, ये भारतीय तेज गेंदबाज हैं, इन्होंने वेस्टइंडीज के ब्रायन लारा का रिकॉर्ड तोड़ा है और ब्रॉड के एक ओवर में सर्वाधिक उनतीस रन बनाने का रिकॉर्ड बनाया इन्होंने, ठीक है। भारत और इंग्लैंड के बीच खेला गया पांचवा टेस्ट मैच में इंग्लैंड ने सात विकेट से जीता। इस तरह यह श्रृंखला दो दो के बराबरी पर समाप्त हुई। पांचवें टेस्ट मैच भारतीय टीम के कप्तान जसप्रीत बुमराह को मैन ऑफ द मैच घोषित किया गया। वहीं इस श्रृंखला का मैन ऑफ द सीरीज पुरस्कार इंग्लैंड के जो रूट सात सौ तेईस रन बनाए थे इन्होंने और दो विकेट दिए थे, तो इन्हें मिला है। तो ये यहाँ तक हम लोगों ने कंप्लीट कर लिया है। नेक्स्ट जो है, जो रिमेनिंग है, वो हम लोग नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करिए, शेयर करिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। और इसके अलावा भी आपको हिस्ट्री या नेट के पेपर चाहिए प्रीवियस पेपर, तो वो हमारे चैनल से आप लोग देख सकते हैं। चलिए, तो आज के लिए धन्यवाद।